जय हिंद साथियों, आप सभी को नमस्कार, स्वागत है आज के सत्र पे। कैसे हैं आप सब लोग? आशा करता हूँ आप लोग सब स्वस्थ होंगे और मस्त होंगे। आप लोग थंबनेल देख के ही जान गए होंगे कि आज का टॉपिक क्या है। आज का टॉपिक है टेस्ट। क्या है जी? टेस्ट। आप लोगों के लिए मैं एक टेस्ट लेके आया हूँ जो अभी तक पढ़े हैं, जो अभी तक पढ़े हैं और जो नहीं पढ़े उनका भी टेस्ट लेके आया हूँ कि आप लोग कितना सही बना पाते हैं कि नहीं। यहाँ पे टोटल मैं सत्रह क्वेश्चन लेके आया हूँ। कितना? सत्रह एम सी के क्वेश्चन लेके आया हूँ। इन सत्रह एम सी के क्वेश्चन के क्वेश्चन भी करेंगे, साथ साथ हम लोग थ्योरी भी देखेंगे। लेकिन आप लोग इन सत्रह क्वेश्चन को टेस्ट दिलाने की कोशिश करिए, बिना नकल हुए अपने आप को परखिए। अब परखना कैसे है, टेस्ट दिलाना कैसे है, तो फॉर एग्जांपल जैसे कि देखो, अपने पास वो सुविधा नहीं है मेरे पास, इसलिए मैं ऐसा आप लोगों के लिए कर रहा हूँ, उसके लिए थोड़ा टाइम लगेगा। देखो एग्जाम्पल के लिए आप मस्त एक कोरा कागज़ लीजिए, वहाँ पे एक दो तीन चार पाँच ऐसा एग्जाम्पल लीजिए। मान लो एक आ, जैसा मैं क्वेश्चन सॉल्व कराऊंगा, एक ऑप्शन लग रहा है आपको, मान लो ए है एक नंबर का, दो का ऑप्शन दो नंबर का लग रहा है बी, ऐसा आप लोग लिखते जाइए और लास्ट में मैं इसका आंसर मिलान कीजिए कि आपका कितना सही होता है। और आप मेरे अभी जो वीडियो देख रहे हैं उसमें फिर आप लोग लास्ट में कमेंट कीजिए कि सर मेरा क्या सत्रह में से कितने, सत्रह में से इतने सही हुए, इतने गलत हुए। ठीक, ये टेस्ट सीरीज है, आप लोग टेस्ट सीरीज हल्के मत लेना, ये बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेके आया हूँ। ठीक है, तो आप लोग अच्छे से दिलाइए। ओके जी, तो हम लोग क्वेश्चन नंबर पहला शुरू करते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा सिर्फ पाँच सेकेंड का आप लोगों को समय दिया जाएगा। पाँच सेकेंड में आपको क्वेश्चन को पूरा सॉल्व करके अपने में, अपने कहाँ पे अपने जो पेज लिए हैं वहाँ पे लिखेंगे, जैसा एक का ए हो रहा है, दो का बी हो रहा है, ऐसा। और लास्ट में आप लोग कमेंट कीजिए, कमेंट करना कि सत्रह में से कितने क्वेश्चन आपके सही हुए हैं। ओके जी, तो हम लोग देखते हैं। पहला क्वेश्चन है आपका, पहला क्वेश्चन, लेखक बाबू रेवाराम इस राज्य की किस कला से संबंधित थे? ठीक, कौन पूछ रहा है? बाबू रेवाराम इस राज्य के किस कला से संबंधित थे? ठीक, आपका समय शुरू हुआ अब, पाँच सेकेंड है, पाँच सेकेंड में इसका आंसर दीजिए। ठीक, आंसर आप कमेंट भी कर सकते हैं या अपन लिख भी सकते हैं, कमेंट करेंगे तो और अच्छी बात है। ठीक है, और अगर आप अपने में लिख रहे हैं तो भी अच्छी बात है, लास्ट में कमेंट करके दीजिए। इसका आंसर हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा option number D. I hope आप लोग सब इसका आंसर सही बनाए होंगे। ऑप्शन नंबर डी मराठा। जो बाबू रेवाराम है वो किस काल से संबंधित थे? मराठा काल से संबंधित थे। ठीक, नेक्स्ट देखते हैं, शहीद वीर नारायण सिंह का जन्म स्थल, जो शहीद वीर नारायण सिंह का जन्म स्थल कहाँ है? ठीक, आप लोग इसका आंसर कमेंट कीजिए और साथ ही साथ अगर आप पेपर में बना रहे हैं तो पेपर में लास्ट में कमेंट कीजिए किसका, इसका वीर नारायण सिंह का जन्म स्थल कहाँ है। आंसर हो जाएगा इनका कहाँ है, सोना खान। क्या हो जाएगा इसका answer? Sona Khan, option number B. ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, अकलतरा में जन्मे एक स्वतंत्रता सेनानी जो एक बैरिस्टर थे, एक बैरिस्टर थे, क्या थे? एक बैरिस्टर। कौन? एक स्वतंत्रता सेनानी थे जो एक बैरिस्टर थे। ठीक, बैरिस्टर थे।
इसका आंसर कमेंट कीजिए, क्या होगा इसका आंसर। इसका आंसर हो जाएगा, इसका आंसर से पहले मैं इनके बारे में थोड़ा बताता हूँ। इनका जन्म जानिए, इनका जन्म हुआ था अट्ठारह सौ उनहत्तर को। कब हुआ था? अट्ठारह सौ उनहत्तर को। स्थान कौन कहाँ हुआ था? इनका स्थान हुआ था अकलतरा में। कहाँ? अकलतरा। अकलतरा बोला हूँ तो शायद समझ गए होंगे कौन है, ठीक है, अकलतरा ने। इन्होंने इनकी रचना है, इनके किताब, इनकी रचना भी याद रखेंगे। इनकी रचना है आपका हॉलैंड का इतिहास, हॉलैंड का इतिहास, हॉलैंड का इतिहास, हॉलैंड का इतिहास है, ठीक। कौन है ये? बैरिस्टर छेदीलाल। स्पष्टीकरण से नाम आगे की सामने लगाएंगे, बैरिस्टर छेदीलाल। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक। तीन पॉइंट बताया, इनका जन्म बताया अट्ठारह सौ उनहत्तर, स्थान बताया अकलतरा और रचना बताया हॉलैंड का इतिहास, ठीक। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। आप लोग I hope सही आंसर दे रहे होंगे। छत्तीसगढ़ में कथक नृत्य के विकास में किनका योगदान है? किसके बारे में? जो कथक नृत्य है विकास में, जो कथक नृत्य, इनके नाम पे छत्तीसगढ़ राज्य अलंकरण के रूप में पुरस्कार दिया जाता है। हम लोग अलंकरण पढ़े तो वहाँ पे बताया था लोक संगीत के क्षेत्र में दिया जाता है। कौन है वो? कौन है जी? आपका राजा Chakradhar Singh, option number C इसका आंसर हो जाएगा। इसका आंसर आप लोग सही दिए होंगे क्योंकि पढ़े हैं इनको ना, ठीक। हसीब तनवीर किस लिए प्रसिद्ध है, इनके बारे में भी हम लोग पढ़े हैं। हसीब तनवीर किस लिए प्रसिद्ध है, किस लिए है, इसका आंसर क्या हो जाएगा? आप लोग कमेंट कीजिए या बताइए। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, रंगमंच या रंगकर्म, ठीक। छठवां क्वेश्चन है, छत्तीसगढ़ राज्य में सतनाम पंथ के संस्थापक निम्नलिखित में से कौन थे? किस पंथ के? सतनाम, इसको अंडरलाइन करिए, सतनाम पंथ के संस्थापक, इसका कमेंट कीजिए या आपने जो बना रहा है वहाँ पे आंसर इसको टिक कीजिए, ठीक। कौन है सतनाम पंथ के संस्थापक? कौन है सतनाम पंथ के संस्थापक कौन है? इसका आंसर बताइए। सतनाम पंथ के संस्थापक हैं आपके ऑप्शन नंबर सी गुरु घासीदास। क्या है इसका answer? Option number C Guru Ghasidas, ठीक। छठवां क्वेश्चन, वैष्णव संप्रदाय के प्रवर्तक श्री वल्लभाचार्य की जन्मस्थली। सभी के क्वेश्चन ना बहुत ही बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मैं ऐसे आप लोगों के लिए लेके नहीं आया हूँ। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वल्लभाचार्य की जन्मस्थली कहाँ है आप लोग बताइए, मैं इसको पढ़ाया हूँ, है ना। क्या है इसके जन्मस्थली? आपका ऑप्शन नंबर बी चंपारण। क्या है? चंपारण। I hope सब लोग इसका आंसर सही दिए होंगे। क्या है? चंपारण है। कौन है? चंपारण। वल्लभाचार्य का जन्मस्थली क्या है? चंपारण, ठीक। आठवां क्वेश्चन, छत्तीसगढ़ में कबीर पंथ के संस्थापक। छत्तीसगढ़ में कबीर पंथ के संस्थापक कौन है? इसका आंसर दीजिए, कौन है इसका संस्थापक? आपका क्या है?
आंसर दीजिए। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। क्या है? Option number C, Chudamani Sahab. Option number C इसका आंसर हो जाएगा। कबीर पंथ बोला ना, कबीरदास नहीं होगा, चूड़ामणि साहब होगा कबीर पंथ के संस्थापक। आठवां क्वेश्चन का आंसर ऑप्शन नंबर सी। नौवां क्वेश्चन आपके सामने, निम्नलिखित में से किस कबीरपंथी गुरु ने छत्तीसगढ़ के दामाखेड़ा में मठ की स्थापना की थी? कहाँ पे? दामाखेड़ा में कबीरपंथी गुरु ने मठ की स्थापना की थी। इसका आंसर दीजिए। इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है, पाँच सेकंड ही समय है आपके पास, पाँच सेकंड में आपको आंसर देना है। और मैं पाँच सेकंड से कम भी समय ले रहा हूँ क्योंकि जो जी चीज़ पढ़ाया हूँ वो आपसे बनना चाहिए। भाई मैं आपके लिए मेहनत करूँ तो आपका आंसर भी सही होना चाहिए। दामाखेड़ा मठ की स्थापना किसने किया? उग्रनाम साहेब। कौन है? Ugrnam Saheb, option number A, Ugrnam Saheb. कई क्वेश्चन ऐसे हैं जो हम लोग पढ़े नहीं हैं, पर भी एक लॉजिक से आप बना सकते हैं। नहीं बढ़ रहा तो एक तुक्का लगा के देखिए आपका कितना सही होता है और कितना गलत होता है। ओके जी, ठीक। नौवां question answer option number C, Ugrnam Saheb. ठीक। दसवां क्वेश्चन, रामकृष्ण मिशन विवेकानंद आश्रम नारायणपुर के संस्थापक। जो रामकृष्ण मिशन विवेकानंद आश्रम है कहाँ है? नारायणपुर में। उसके संस्थापक पूछा है, उसका संस्थापक कौन है? चलो बताइए इसका आंसर। इसका आंसर कमेंट कीजिए या फिर अपना बताइए। ईमानदारी से करना ना जी, ईमानदारी से। मैं जो बता रहा हूँ उसको नहीं, आप लोग पहले अपने से कमेंट कीजिए या फिर जो एग्जाम्पल बताए हैं उसके हिसाब से आप लोग देखिए, फिर लास्ट में मेरा जो आंसर बताऊंगा उसमें मिलान कीजिए आपका कितने सही हैं। अपनी ईमानदारी से करोगे तब काम का। ऐसे बना लिए तो पेपर हाल में मैं बताने नहीं जाऊंगा या चिट मारने नहीं मिलेगा। ठीक, तो विवेकानंद आश्रम नारायणपुर के संस्थापक हैं कौन है? Option number B, Swami Atmanand. कौन है जी? स्वामी आत्मानंद। ठीक, ग्यारहवा क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन छत्तीसगढ़ के गांधी के नाम से जाना जाता है? छत्तीसगढ़ के गांधी के नाम से कौन जाना जाता है? चलो इसका आंसर दीजिए। छत्तीसगढ़ के गांधी के नाम से जाना जाता है कौन? आपका option number B, Pandit Sundarlal Sharma Chhattisgarh के गांधी के रूप में जाना जाता है। कौन? पंडित सुंदरलाल शर्मा छत्तीसगढ़ के गांधी के रूप में जाना जाता है। ठीक है, कौन है जी? सुंदरलाल शर्मा छत्तीसगढ़ के गांधी के रूप में जाना जाता है। दूधाधारी मठ, इस राज्य की राजधानी में दूधाधारी मठ की स्थापना किसने की? देखो राज्य की राजधानी बोला तो कहाँ है आपका? रायपुर सिटी। रायपुर सिटी में दूधाधारी मठ है, लेकिन इसकी स्थापना किसने की थी पूछा है ना, किसने की थी? इसका आंसर कमेंट कीजिए या बताइए ईमानदारी से ना, ऐसा आप लोग चीटिंग करेंगे वो गलत होगा। मैं बता रहा हूँ तो उसके साथ साथ आप लोग अपना आंसर भी कमेंट करते हुए चलेंगे। ओके, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका वल्लभ दास। दूधाधारी मठ की स्थापना ऑप्शन नंबर सी वल बलभद्र, सॉरी कौन है? Balbhadra Das, option number C Balbhadra Das. बारहवां क्वेश्चन के answer option number C Balbhadra Das. देखो छत्तीसगढ़ में सहकारिता आंदोलन के पिता के रूप में किसे जाना जाता है? मैं जरा राज्य अलंकरण पढ़ाया था तो सहकारिता के क्षेत्र में किसको पुरस्कार, किस क्षेत्र में किसके नाम से दिया जाता है ये बताया था मैं, तो इसका कमेंट आप लोग आंसर सही देंगे। क्या हो जाएगा? सहकारिता के क्षेत्र में दिया जाता है आंदोलन, सहकारिता आंदोलन के पिता किसको कहते हैं? Option number C Thakur Pyarelal Singh. कौन हो जाएगा? ठाकुर प्यारेलाल सिंह। ठीक, कौन हो जाएगा? ठाकुर प्यारेलाल सिंह। चौदह क्वेश्चन देखते हैं। छत्तीसगढ़ के कौन, छत्तीसगढ़ के विधानसभा का नामकरण किस व्यक्ति के नाम पर किया गया था? इसको भी क्वेश्चन को मैं कराया हूँ। क्या है इसका आंसर? कमेंट कीजिए, फटाफट कीजिए। इसका आंसर क्या होगा? आप लोग ऑप्शन नंबर डी मिनी माता, विधानसभा भवन का नामकरण मिनी माता है। ठीक, मध्य प्रदेश के प्रथम मुख्यमंत्री कौन थे? इसको भी बताया हूँ। कौन है प्रथम मुख्यमंत्री? कमेंट कीजिए, कमेंट कीजिए या आंसर अपने में लिखिए। क्या है, कौन है आपका? Option number B Pandit Ravishankar Shukla. कौन है? पंडित रविशंकर शुक्ल। ठीक, टाइगर किट के रूप में विख्यात है, टाइगर किट के रूप में विख्यात है। इसका अगर आप लोग पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम ग्रुप है, वहाँ ज्वाइन कर लीजिए, या नंबर है, आप लोग इस नंबर पे क्या कीजिए, कमेंट कीजिए, सेंड पीडीएफ, मैं आपको पीडीएफ वहाँ पे प्रोवाइड करा दूंगा। ठीक, तो टाइगर किड्स के रूप में विख्यात कौन है? कौन है? ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा इसका? ऑप्शन नंबर हो जाएगा option number D Chendru Mandavi. कौन है? चेंद्रू मंडावी टाइगर किड्स के रूप में विख्यात है। ठीक, लास्ट क्वेश्चन आपका लास्ट और फाइनल क्वेश्चन है, छत्तीसगढ़ की देहाती कला मंडल के संस्थापक किसके? देहाती कला ना, देहाती कला मंडल के संस्थापक कौन है? इसका आंसर बताइए, मैं इसको भी पढ़ाया हूँ आपको ना। देहाती कला मंडल के संस्थापक कौन है? इसका आंसर हो जाएगा। इसका आंसर से जाने से पहले हम लोग थोड़ा सा देखते हैं, आप लोग इसका आंसर कमेंट कीजिए, तब तक मैं आपको कुछ और बताता हूँ। रवेली नाचा पार्टी, क्या आपका रवेली नाचा पार्टी किनका है? दाऊ दुलार सिंह मंदरा जी, बताया हूँ ना, रवेली नाचा पार्टी। देहाती कला मंच, देहाती कला मंच ये भी, ये जो है दाऊ रामचंद्र देशमुख का है। किसका है? रामचंद्र देशमुख, देहाती कला मंच। चंदैनी गोंदा, चंदैनी गोंदा ये किनका है? ये भी इन्हीं का है, रामचंद्र देशमुख का। एक है सोनहा बिहान, सोनहा बिहान, सोनहा बिहान कौन है? मानसिंह चंद्राकर। कौन है? मानसिंह चंद्राकर। ये नाम याद रखेंगे। इसका आंसर हो जाएगा, क्या हो जाएगा? Option number A Ramchandra Deshmukh. क्या हो जाएगा? Option number A Ramchandra Deshmukh. I hope आप लोगों ने जो हम लोग सत्रह क्वेश्चन, पूरे सत्रह क्वेश्चन हो गए, सत्रह क्वेश्चन में आप लोग जो मेरे से पढ़ रहे हैं वो बराबर सत्रह के सत्रह क्वेश्चन आप लोग सॉल्व किए हैं। सत्रह में से अगर आप लोगों का पंद्रह भी सॉल्व होता है तो बहुत अच्छे पोजीशन पे है। ये नहीं बोल रहा हूँ कि आगे आप लोग सफल हैं, अच्छे पोजीशन पे। सफल होने के लिए पढ़ना पड़ेगा, मेहनत करना पड़ेगा बहुत ना। अच्छे पोजीशन पे आप लोग अच्छे कंडीशन पे अच्छे से पढ़ाई कर रहे हैं। अगर सत्रह में से पंद्रह अगर बना है तो एक एवरेज पंद्रह बनना चाहिए सबका, क्योंकि सब पढ़ा हुआ है, कोई नया चीज़ नहीं बताया हूँ यहाँ पे, है ना जी। तो आप लोग इसको मेरे को कमेंट करके बताइए, सर मेरा सत्रह में से कितना सही हुआ। सत्रह लिखिए, सत्रह में से दस सही है, सत्रह में से पंद्रह सही है, इसको कमेंट कीजिए, ठीक। अपने में मिलाइए, इसका मैं लास्ट में यहाँ पे इसका आंसर दे दिया हूँ, ठीक। अगर नहीं समझ में आए तो आंसर है, आंसर में आप लोग मिलान कर लीजिए, ठीक। कहाँ पे आंसर में पूरा मिलान कर लीजिए, इसका आंसर क्या होगा, ठीक। और मेरे को आप लोग कमेंट कीजिए कि सत्रह में से कितने सही हुए, कितने आपके गलत हुए। अपने आप को परखिए, नकल नहीं मारिए, ओके। तो मेरा प्रयास आप लोगों को अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट कीजिए, ओके जी, धन्यवाद।